हेलो प्रेंड्स आज मैं धुस्का बनाने जा रहे हूं जारकन की बहुत ही फेमस रेसिपी है तो चली शुरू करते हैं सबसे पहले ले लेंगे आधा कप चना दाल चना डाल डालने के बाद वन फोर्थ कप उरत दाल और उसके साथ ही एक कप चावल यह नौर्थ इस्ट का ल अब इसमें पानी मिला देना है पानी डालने के बाद चार से पाच घंटे भिगा के छोड़ देना है हाँ जी चार घंटा हो चुका है तो अब ग्रैंड करके इसका एक अच्छा सा पेश्ट बना लेना है हम लोगों को यह देखिए मैं जार में डाल रही हूं उसके साथ हर अद्रक और लेसन भी डालना है और इन सब को अब एक साथ पिसके पेश्ट बना लेंगे हाँ जी तो हमारा जो डुसका का पेश्ट है वो रेडी हो चुका है अब मैं इसे बाउल में ट्रांसफर कर दूँगी माउल में टालने के बाद थोड़ा सा नमक डालेंगे नमक डालने के बाद अच्छी तरीके से फेट देंगे फेटने से क्या होता है न दुसका उतना ही फल्कवी बनता है फेकने के बाद 4 घंटे इसे कवर करके एक साइड में रख देंगे, 4 घंटे के बाद इसे ही उच करेंगे, हाँ जी, अब यहाँ देखे, कडाई मैंने रख दी थी, तेल डाल दिया है, तेल अच्छी तरीके से करम हो चुक है, और 4 घंटे के बाद हमारा पेश्ट भी फूल जाए, और यह देखे, कितनी अच्छी तरीके से फूल के आ रहा है, और हाँ जी, अब मैं इसे पलट दूगी, ताकि दोनों तरफ अच्छी तरीके से हो जाए, और यहाँ पे देखे, हमारा डुस्का रेडी हो चुका है, तो चलिए अब प्लेटिंग कर लेते हैं, ह हाँ जी, देख सकते हैं, हमारा डुस्का और यह कठल की सबजी बनके त्यार हो चुकी है, डुस्का आप चटनी के साथ, किसी भी सबजी के साथ मोश्ट लिए, आलो मटर या आलो दम, कठल की सबजी और चेना आलो की सबजी के साथ बहुत अच्छा लगते हैं,